अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाऊंगी Aam Ka RaitaKacche Aam Ka RaitaCarry Ka RaitaAam ki LaunjiAam ki LaunjiRecipe। इसके लिए मैंने तीन आम लिए हुए कच्चे पक्के, ऐसे साफ धो के रखा हुआ है। इसका भी हम छिलका निकालेंगे और आम के पीस करेंगे। आम के पीस हमको थोड़े बड़े करना है। कच्चे पक्के आम लो ना तो रायते का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, खट्टा मीठा जब बनता है तो। इस तरीके से हम सारे आम काट के रेडी करेंगे। आम काटने के बाद मेरे आम का वज़न 300 ग्राम हो गया है। देखो इस तरीके से मैंने इसमें बाठा भी लिया हुआ है और 150 ग्राम गुड़ लिया हुआ है। एक लहसुन है ठेच के रखा हुआ है। 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी, नमक अपने हिसाब से। हल्दी का इस्तेमाल अचार या रायते में ज़्यादा करो तो जल्दी ख़राब नहीं होता। एक बर्तन में अभी हम 3 टेबल स्पून तेल लेंगे, गरम होने देंगे। उसके बाद उसमें हम ज़ीरा और लहसुन डालेंगे और इसे अच्छे से भुनेंगे और इसे लाल होने देंगे। अभी आम का सीज़न है ना, तो अलग-अलग अचार, रायते, मुरब्बा बनाओ तो बहुत अच्छा लगता है खाने में गर्मियों में। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे। इसके बाद इसमें मिर्ची पाउडर, हल्दी और नमक डालेंगे। अगर आप लोग को खट्टा ज़्यादा लगता है तो गुड़ का इस्तेमाल कम करें। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, 2 टेबल स्पून। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, पानी थोड़ा सा डालना है कि हमारा मिर्ची का कलर जल ना जाए। अभी इसमें हम आम डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये जो बनाते हैं ना, तो इसको हम 3 से 4 महीने के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। फ्रिज में रखेंगे तो आराम से रहता है। इसे हम 10 मिनट तक ढक के पकाएंगे। देखो ये रेडी हो गया है। इसे बाहर नहीं रखना है, बाहर रखेंगे तो ख़राब होगा। 4 से 5 दिन तक ये बाहर रह सकता है। उसके बाद इसमें स्मेल आना शुरू होती है ख़राब की। देखो कितने अच्छे से रेडी हो गया है ना माशाल्लाह बन के। अभी इसे हम सर्व करेंगे। आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी recipe कैसी लगी।
Hi friends, अगर आपको मेरे मम्मा की ये recipe अच्छी लगी हो तो हमारी video को like करें, share करें और हमारे channel को subscribe करें। Thanks for watching.